नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे उन खास बातों की जो आपको बोर्ड परीक्षा की तैयारी के दौरान याद रखनी चाहिए। बोर्ड परीक्षा आपके जीवन का एक महत्वपूर्ण पड़ाव है और इसे आत्मविश्वास के साथ पार करना ही असली सफलता है। आत्मविश्वास बनाए रखें। पहली बात, आत्मविश्वास बनाए रखना बहुत जरूरी है। जब आप खुद पर विश्वास करेंगे तो कोई भी चुनौती बड़ी नहीं लगेगी। याद रखें, आपने इस दिन के लिए पूरे साल मेहनत की है। जो आपने सीखा है वही आपकी ताकत है। अपने आप पर भरोसा रखें कि आप इसे कर सकते हैं। एक टाइम टेबल बनाएं। बिना योजना के कुछ भी हासिल करना मुश्किल होता है। एक सटीक टाइम टेबल बनाएं जिसमें आप हर विषय को पर्याप्त समय दे सकें। कठिन विषयों पर अधिक ध्यान दें, लेकिन बाकी विषयों को भी नजरअंदाज न करें। हर रोज एक विषय के लिए थोड़ा समय निकालें ताकि सब कुछ मैनेज किया जा सके। खुद को प्रेरित रखें। हर दिन अपने आप को प्रेरित रखना भी बहुत जरूरी है। हो सकता है कि कुछ दिन आपको लगे कि कुछ समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन यह बिल्कुल सामान्य है। ऐसे समय में अपने दोस्तों, शिक्षकों और परिवार के सदस्यों से बात करें। छोटे-छोटे ब्रेक लें, म्यूजिक सुनें और फिर पढ़ाई पर लौटें। पिछले साल के प्रश्न पत्र हल करें। यह एक अच्छा तरीका है कि आप पिछले साल के प्रश्न पत्र हल करें। इससे आपको परीक्षा के पैटर्न और सवालों की कठिनाई का अंदाजा मिलेगा। यह आपकी परीक्षा की तैयारी को एक दिशा देगा और आत्मविश्वास भी बढ़ाएगा। ध्यान और स्वास्थ्य पर ध्यान दें। पढ़ाई के साथ-साथ अपनी सेहत और मानसिक स्वास्थ्य का भी ख्याल रखें। रोजाना थोड़ा सा ध्यान करें, मेडिटेशन या व्यायाम करें और पर्याप्त नींद लें। जब आपका मन और शरीर ताजा रहेगा तो पढ़ाई में भी ध्यान लगेगा और आप बेहतर तरीके से तैयारी कर पाएंगे। और परीक्षा के दिन क्या करें? परीक्षा के दिन खुद को शांत रखें। परीक्षा के पहले दिन थोड़ी देर मेडिटेशन करें। सवालों को ध्यान से पढ़ें और समझदारी से जवाब लिखें। पहले वही सवाल हल करें जिनमें आप पूरी तरह से निश्चिंत हैं, फिर बाकियों पर ध्यान दें। और तो दोस्तों, याद रखें कि यह एक पड़ाव है, पूरी यात्रा नहीं। अपनी मेहनत पर भरोसा रखें और खुद को सर्वश्रेष्ठ देने की कोशिश करें। हम सभी आप पर गर्व करेंगे, चाहे परिणाम कुछ भी हो। आप खुद के लिए अपना सर्वश्रेष्ठ दें। आपके लिए ढेर सारी शुभकामनाएं।